नमस्कार, मैं हूं Pawan Tyagi. आज मैं बात करूंगा मुंबई की, जहां महाराष्ट्र सरकार के द्वारा उनके एक कमिश्नर परमवीर सिंह लोकतंत्र के चौथे स्तंभ मीडिया को कुचलने की पूरी कुचक्र रच रहे हैं, पूरी कोशिश में लगे हुए हैं, जिसमें वहां की सरकार, महाराष्ट्र की सरकार पूरी तरह से शामिल है और एक कमिश्नर को पूरी उन्होंने इस तरह की आज़ादी दी हुई है कि आपको इस लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को ऐसा कुचल देना है कि कोई भी मीडिया, कोई भी अखबार, कोई भी पत्रकार सरकार के विरुद्ध कुछ भी बोलने की हिम्मत ना कर सके। जी हां, हम सब जानते हैं कि महाराष्ट्र में जो खेल चल रहा है रिपब्लिक भारत को लेकर, अर्नब गोस्वामी को लेकर, कौन नहीं जानता कि अर्नब गोस्वामी ने एक ईमानदार पत्रकारिता का उदाहरण प्रस्तुत किया और रिपब्लिक चैनल ने पहली बार महाराष्ट्र की कुछ गलतियों को उजागर किया, जो गलतियां सरकार के द्वारा हो रही थी, चाहे वो कोरोना को लेकर ढिलाई हो, चाहे वो पालघर में साधुओं की हत्या को लेकर हो, चाहे वो दिशा सालियान की मौत पर हो, चाहे वो सुशांत सिंह राजपूत पर पुलिस के द्वारा उसकी मौत को लेकर सस्पेंस बना हुआ है और एफआईआर भी दर्ज नहीं की। तब एक पत्रकार का धर्म है कि वो अपनी पत्रकारिता के जरिए सरकार की कमियों को उजागर करे। यूं तो कहने को हमारे देश में कहा जाता है कि यहां भारत एक लोक, लोकतांत्रिक देश है और लोकतंत्र के चार स्तंभ हैं। वो चार स्तंभ कौन से हैं? तो एक है न्यायपालिका, दूसरी है कार्यपालिका, एक है विधायिका और चौथा है मीडिया। इन चारों के अपने अपने काम हैं और लोकतंत्र में ये चारों ही अगर मजबूत हैं तो हम कह सकते हैं कि लोकतंत्र मजबूत है। लेकिन हम आज स्थिति देखें तो क्या है आज की स्थिति। मैं केवल बात करूंगा लोकतंत्र के चौथे स्तंभ मीडिया की, क्योंकि बाकी की बात अगर करेंगे तो वो बात लंबी हो जाएगी। लेकिन मैं यहां एक बात कह देना चाहता हूं कि हम अगर देखते हैं कि सन 1975 में इंदिरा गांधी के द्वारा इस चौथे स्तंभ को कुचलने की कोशिश की गई, क्योंकि पत्रकारों ने उस समय इंदिरा गांधी की कमियों को उजागर किया तो उसने मुंह बंद करने के प्रयास किए और पत्रकारों को झूठे का आरोप लगा करके कि आप सरकार के खिलाफ माहौल कर रहे हो, साजिशें कर रहे हो, और इसलिए जेल में ठूंस दिया गया। आज जो केंद्र में सरकार बैठी है, मोदी सरकार, वो इस इमरजेंसी की याद दिलाकर यदा कदा कांग्रेसियों को कोसती रहती है कि लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को कुचलने के लिए इस देश में इंदिरा गांधी ने सन 1975 में बड़े नेताओं को जेल में डाल दिया था, मीडिया कर्मियों को जेल में डाल दिया था। ठीक है, इंदिरा गांधी ने बुरा किया था, आप भाजपा वाले मानते हैं, लेकिन आज उसी केंद्र सरकार के अधीन आप देखिए कि उसके निगरानी में, उसके होते हुए जिन लोगों ने इस लोकतंत्र की हत्या को बताकर सन 1975 की इमरजेंसी को गलत बताकर इंदिरा गांधी को कोसा और आज वो सत्ता में हैं, तब क्या वो नहीं देख रहे कि मुंबई के अंदर एक पुलिस कमिश्नर किस तरह से निरंकुश होकर एक चैनल को इसलिए कुचलने की कोशिश कर रहा है क्योंकि उसके ऊपर उस सरकार का हाथ है जिस सरकार की कमियों को वो चैनल अपना धर्म निभाते हुए, पत्रकार अपना पत्रकारिता का धर्म निभाते हुए उजागर कर रहा था। अब आप सोचिए कि अर्नब गोस्वामी को या रिपब्लिक भारत को ये जो परमवीर सिंह वहां के कमिश्नर हैं मुंबई के, या वहां की सरकार, क्योंकि परमवीर सिंह अपने आप में कुछ नहीं है, वो सरकार का एक मुलाजिम है, एक एम्प्लॉई है। और अगर सरकार ये कहेगी कि भाई आप किसी चैनल को क्यों परेशान कर रहे हो, उसको अपने धर्म का पालन करने दो, तो उसकी कोई मजाल नहीं है कि वो नकली एफआईआर करे, नकली कुछ कार्यक्रम करे और फंसाने की कोशिश करे। लेकिन महाराष्ट्र के मुद्दे में तो हमको खुलकर पता लग ही गया है, क्योंकि नेताओं के स्टिंग सामने आए हैं जिन्होंने कहा कि अर्नब गोस्वामी को या तो ये आत्महत्या कर लेगा या तो हम इसको जेल में डाल देंगे और चैनल तो गया। सवाल यह है कि आप देखिए कि एक स्तंभ है चौथा मीडिया, उसको उसका जो धर्म का पालन कर रहा है वो, वो धर्म का पालन नहीं करने दिया जा रहा है। तो कैसा हो कि इस देश में यदि लोकतंत्र के चार स्तंभ में एक जो विधायिका है, उस विधायिका माने संसद को, सांसदों को कोई काम ना करने दिया जाए। संसद में जिस तरह से सांसद चिल्लाते हैं, और अगर कोई कानून बना दिया जाए कि ये जो संसद के अंदर सांसद जाते हैं इनको वेतन मिलता है, इनको हमारे टैक्स की कमाई से बहुत सारी सुविधाएं मिलती हैं, तो ये वहां जाएं और आठ घंटे की ड्यूटी करें और वहां बैठकर कानून पारित करें, देश की समस्याओं को उजागर करें, और यदि वहां कोई हल्ला करे तो उसको तुरंत उठा के जेल में डाल दिया जाए। तो मैं कह रहा हूं कि सारे सांसद, लगभग सारे सांसद जेल में होंगे, क्योंकि ये अगर कानून बन गया तो इस कानून के उल्लंघन के बाद तो जेल में होंगे। लेकिन फिर लोग कहेंगे कि विपक्षी पार्टी को कुचलने का सरकार ने प्रयास किया है ये नियम बनाकर, और इसलिए आज तक ये संसद ने भारत की कोई ऐसा नियम नहीं बनाया जिससे इन सांसदों के हल्लेबाजी को, या यहां तक कि बदतमीजी मैं कहूंगा कि संसद के अंदर जो ये करते हैं कि पर्चा फाड़ दिया, ये विधानसभा के अध्यक्ष के ऊपर घेराव करते हैं, गाली गलौच करते हैं, किस तरह का बर्ताव ये करते हैं, और कई बार दिन में कई कई बार वो संसद को स्थगित करना पड़ता है। खर्चा किसका होता है? मेरे जैसे टैक्स पेयर का। और इस पर बोलने के लिए कोई संसद तैयार नहीं है सांसद, क्योंकि सांसद नियम बनाएंगे, कानून बनाएंगे, वो अपने ही विरुद्ध क्यों बनाएंगे? कोई कानून नहीं बनाया कि संसद पर, सांसद पर संसद के अंदर अंकुश रखा जा सके। कोई नियम इन सांसदों ने नहीं बनाया कि यदि वो अपने क्षेत्र में विकास ठीक ना करें तो उनको सजा हो सके। कोई सजा नहीं है। सांसद हैं साहब, कानून बनाने का काम है। लेकिन इस देश में जनता ने कभी आवाज नहीं उठाई है कि कोई सांसद अगर पांच साल के लिए नियुक्त होता है और अपने क्षेत्र में काम नहीं कर रहा है तो उसकी जांच होनी चाहिए और उसको जेल होनी चाहिए। पांच साल के अंदर नहीं, उसके पहले ही पहले हर साल उसकी स्क्रूटनी हो, कहां पैसा खर्च किया, कितना मद में पैसा खर्च किया, क्या-क्या डेवलपमेंट हुई, पब्लिक के पास कितना गया, क्या उसकी जवाबदेही नहीं है। लेकिन कोई कानून नहीं बनाया। लेकिन हम देशवासी आराम से देख रहे हैं। संसद एक जो है विधायिका हमारा स्तंभ है लोकतंत्र का, लेकिन वो कैसा काम कर रही है, अपनी मर्जी से कर रही है, निरंकुश होकर कर रही है। देशवासी केवल देखते रहते हैं कि ये सांसद हल्ला कर रहे हैं सदन के अंदर, ठीक है, फिर भी काम तो कर रहे हैं, कोई कानून है नहीं, जनता बेचारी क्या करे, देखने के बजाय देख रही है। दूसरा है न्यायपालिका। न्यायपालिका माने कोर्ट। यदि कोर्ट में केस चल रहा है और वहां ऐसा हो जाए कि न्याय हो ही ना, केवल अपराधी पैसे के बल पर छूटते रहें, नेताओं से निकटता है इसलिए छूटते रहें, तो लोग क्या कहेंगे? लोग कहेंगे न्यायालय अपना काम ठीक नहीं कर रहे हैं। आक्रोश आता है लोगों में जब कभी इस तरह की बात होती है कि जब कोई न्यायपालिका में ऐसा आ, कुछ हो जाए निर्णय जो जनता को स्वीकार ना हो। जनता आवाज उठाती है, लेकिन न्यायपालिका इस पर ध्यान रखती है। मैंने देखा है कि छोटी कोर्ट से लेकर ऊपर तक निगरानी है। एक फैसले को दूसरी कोर्ट में चुनौती दी जा सकती है, हाई कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जा सकती है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को भी राष्ट्रपति के पास चुनौती दी जा सकती है। और इसलिए न्यायपालिका कोशिश करती है कि हर केस में वो ठीक से न्याय करे। क्या ऐसा अगर हो कि जो सरकार में बैठे हैं वो इस न्यायपालिका में दखल दें और कहें कि भाई हम भाजपा वाले हैं, हमारी सरकार केंद्र में है, भाजपा का एक भी आदमी पकड़ा नहीं जाना चाहिए, जो भी न्यायालय में आए उसको बाइज्जत बरी करो, कैसा होगा? क्या ये लोकतंत्र जीवित रह पाएगा? नहीं रह पाएगा। सारा विपक्ष शोर करेगा कि केंद्र में जो सरकार बैठी है वो न्यायपालिका में दखल अंदाजी कर रही है। जब दखल नहीं भी कर रहे होते हैं तब भी ये आरोप लगता है। और इसलिए कोई भी सरकार हो केंद्र में, खुलकर डायरेक्टली कभी भी न्यायपालिका में दखल नहीं देती। यह बात अलग है कि अंदर से अंडरग्राउंड तौर पर अंदर खाने कोई इस तरह का इंटरफेयर करते हो, लेकिन ओपनली नहीं करते हैं। जनता को जब पता लगता है तो आक्रोश फूटता है। और इसलिए हमारे देश की खूबसूरती है कि न्यायपालिका अपना काम करती है, चाहे सत्ता में बैठे हुए नेता ही क्यों ना हो, कितना ही बड़ा पद पे बैठा हुआ व्यक्ति क्यों ना हो, न्यायपालिका अपना फैसला सुनाती है और उस व्यक्ति को भी जेल हो सकती है। हमारे देश में ऐसा होता है। तो संसद अपना काम करती है, उसको करने देते हैं, न्यायपालिका अपना काम करती है। तीसरा है स्तंभ कार्यपालिका। कार्यपालिका का काम है कि सदन के अंदर जो भी कानून बने उसका पालन इस देश में इंप्लीमेंट ठीक से हो। तो ये जो कार्यपालिका है, ये कार्यपालिका अगर ऐसा करे, मेरा सवाल सरकारों से है, मेरा सरकार राजनीतिक दलों से है कि यदि मान लीजिए ये जो कार्यपालिका है, ये सारे ऑफिसर्स ये तय कर दें, ये करने लगें कि संसद में जो रूल बना है हम उसको इंप्लीमेंट करेंगे नहीं। मोदी सरकार ने सीएए लागू कर दिया, सदन में पास कर दिया, लेकिन कार्यपालिका कहे कि साहब हम लागू नहीं करेंगे देश में, पूरे देश में हम लोगों को पकड़कर बांग्लादेश वालों को बांग्लादेश में नहीं छोड़ेंगे। हम जो तीन देश के लोगों की आप मान्यता की बात कर रहे हो, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान के, हम इनको मान्यता नहीं देंगे साहब। क्या ये राजनीतिक दल इस कार्यपालिका की कार्यप्रणाली को मौन होकर देखेंगे? नहीं देखेंगे। ट्रांसफर कर देंगे, सस्पेंड कर देंगे कि अरे हमने कोर्ट कानून बनाया है, तुम्हारा काम इंप्लीमेंट कराने का है, कराइए। और अगर कोई अधिकारी इस काम में ढिलाई कर रहा है, मोदी सरकार तो इस काम को बखूबी कर रही है कि उनकी निगरानी की जा रही है, सात दिन में उसको रिपोर्ट देनी है, और अगर कोई नहीं सुन रहा है तो उसका ट्रांसफर कहीं दूर कर दिया जाता है। तो मोदी जी, मेरा सवाल आपसे है कि जब आप कार्यपालिका से कार्य चाहते हैं कि हंड्रेड परसेंट ठीक करे, फुल एफिशिएंसी से करे, आप चाहते हैं कि सदन में काम ठीक से चले, हर सांसद ठीक काम करे, आप मार्शलों के जरिए जो सांसद हल्ला करते हैं उनको उठा के बाहर फिकवा देते हैं, आप ये चाहते हैं कि न्यायपालिका ठीक काम करे और इसलिए न्याय प्रक्रिया में आप आमूलचूल परिवर्तन करने की बात करते हैं, लेकिन आप, आपकी सरकार आपकी नाक के नीचे आपके देखते हुए इसी देश में एक राज्य है महाराष्ट्र, वहां पर एक टीवी चैनल रिपब्लिक भारत और एक पत्रकार जो कि देशभक्त पत्रकार है, सच्चा पत्रकार है, ईमानदार पत्रकार है, अर्नब गोस्वामी, उसके खिलाफ एक एफआईआर, फिर 200 एफआईआर, फिर 1000 एफआईआर, मजाक बना रखा है और आप इस मजाक में शामिल हैं। मोदी जी, आप एक सेट कर रहे हैं ये बात को कि इस देश में कोई भी पत्रकार या तो चाटुकारिता करे नेताओं की, या तो उनकी कमियों को छुपाए, और या तो एड के लिए, विज्ञापन के लिए सरकारी गलियारों में चक्कर काटे।
और अगर ऐसा कोई नहीं करेगा, अपने दम पर अपना चैनल खड़ा करता है, अपने दम पर पत्रकारिता करता है, अपनी जान जोखिम में डाल के पत्रकारिता कर रहा है, तो फिर आप उसको ऐसा कुचलने वालों के साथ मिल जाएंगे। और अगर आप कहेंगे BJP वाले और केंद्र सरकार कहेगी कि हम मिले हुए नहीं हैं, तब आप इस खेल में मौन होकर खिलाड़ी को देखकर दर्शक क्यों बने हुए हो? महाराष्ट्र सरकार पाकिस्तान की नहीं है, भारत के अंदर है, और भारत के अंदर है तो जवाबदेही केंद्र की है। आप दखल देते हैं, Congress से सीखिए मोदी जी। जब एक मंदिर अयोध्या में तोड़ा गया था, उन्होंने चार राज्यों की सरकार गिरा दी थी, लेकिन आपसे एक महाराष्ट्र नहीं संभल रहा है जहां ड्रग माफिया पैदा हुए। आप ही की केंद्रीय एजेंसी ने, एनसीबी ने दिन पे दिन खुलासे किए। क्या कारण है कि वो एनसीबी की जांच अचानक मौन हो गई? सीबीआई एंट्री हुई सुशांत सिंह राजपूत की मौत में, दिन पर दिन खुलासा कर रहा था अर्नब गोस्वामी। क्या कारण है कि आपकी सीबीआई मौन हो गई, कोई खुलासा नहीं हुआ? क्या कारण है कि ईडी ने पता लगाया कि देश विदेश से ट्रांजैक्शन हुआ है, ड्रग माफियाओं का पैसा विदेशों से आया गया है, बॉलीवुड के बहुत सारे लोगों ने इस ट्रांजैक्शन में शामिल होकर पैसा कमाया और दिया है। अब अचानक तीनों एजेंसियां मौन कैसे हो गई? तो मैं कैसे मान लूं और पूरा देश कैसे मान ले कि केंद्र सरकार भी राज्य सरकार महाराष्ट्र की सरकार के साथ मिलकर इस खेल में शामिल नहीं है, जो खेल एक भयंकर खेल चल रहा है कि इस देश में इस देश के चौथे स्तंभ यानी मीडिया को कुचला जा रहा है, एक कुचक्र किया जा रहा है और पूरा देश आक्रोशित है, लेकिन केंद्र सरकार मौन होकर मौनी बाबा बन गई है। मनमोहन सिंह का मजाक बनाने वाले भाजपाई, मेरा सवाल सारे भाजपा वालों से है कि क्या narendra modi इस मुद्दे पर मौन होकर मौनी बाबा नहीं बन गए? मनमोहन सिंह में और narendra modi जी में क्या अंतर है, बताएं जरा मुझे कोई भाजपा वाले। सरकार बताए, मेरा सरकार सवाल से सवाल सवाल जो है मोदी सरकार से है, बताए कोई कि आपकी सरकार होते हुए एक चैनल को कुचलने के लिए उसके संपादकीय दल पर एक हजार लोगों पर अज्ञात पर एप्लीकेशन दर्ज कर जाती है। वो अपना धर्म निभा रहा था, एक पत्रकार अपना धर्म निभा रहा था और उसको अपना धर्म नहीं निभाने दिया। याद करिए, आपको एक बात अंत में बता देता हूं कि यदि अर्नब गोस्वामी सही रिपोर्टिंग नहीं करता, औरों की तरह बिक गया होता, तो आज हाथरस के मुद्दे पर जिस तरह की साजिश पीएफआई ने करी थी, अगर अर्नब गोस्वामी स्टिंग नहीं करता तो आज uttar pradesh नहीं पूरा देश जल रहा होता। लेकिन मोदी जी मौन हैं क्योंकि उनको तो कोई मतलब ही नहीं है, शायद कुछ भी होता रहे। एक पत्रकार के खिलाफ हो रहा है ना, संसद के खिलाफ होगा, सांसद के तो बोलोगे, न्यायपालिका के खिलाफ होगा तो स्वतः संज्ञान ले लेगी कोर्ट, लेकिन अगर कार्यपालिका के खिलाफ होगा सारे आईएएस लॉबी और आईपीएस सब एक हो जाएंगे।
हैं? लेकिन अगर कोई नहीं बोलेगा तो मीडिया के बारे में नहीं बोलेगा, क्योंकि मीडिया एक दूसरे की टांग खिंचाई लग करने में लगा होता है और कहीं ना कहीं सरकारी टुकड़ों पर पलने वाले लोग, नेताओं के और ड्रग माफियाओं के और बॉलीवुड के लोगों के टुकड़ों पर पलने वाला मीडिया वो मौन होकर इस तमाशे को देख रहा है कि वो जो नंबर वन पे चैनल अपनी मेहनत से पहुंचा है, किसी के टुकड़ों पर नहीं पहुंचा है, उसकी टांग कैसे खींची जाती है, कैसे उसको जीरो किया जाता है। तो मोदी जी इस बात में दखल दीजिए, बहुत जरूरत है देश को। तुरंत इमीडिएट महाराष्ट्र की सरकार को बर्खास्त करके वहां राष्ट्रपति शासन लगाइए और जो एक गुंडागर्दी का रोल अदा वहां की पुलिस कर रही है उस पर सख्त एक्शन लेकर वहां के मुंबई के पुलिस कमिश्नर को तत्काल सस्पेंड करके जेल में डालिए। तब समझा जाएगा कि इस देश में कुछ बदलाव आया है, वरना तो Congress ही अच्छी थी, आपके आने की क्या जरूरत थी। लोगों ने मोदी जी को वोट क्यों दिया है? देश के बदलाव के लिए। और अगर ये बदलाव हमें नहीं दिखता है तब बड़ी निराशा का भाव पूरे देश के अंदर है, मैं ये देख रहा हूं। वंदे मातरम।